नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजन वर्मा और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ABC Classes दोस्तों यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ सिर्फ दो या चार मिनिट का वीडियो होगा उत्तर पुर्दिस पुलिस दरोगा भरती जो अभी निकली है 9534 पदों के लिए 9534 पदों के लिए उसमें सबसे बड़ा सवाल है उम्र की सीमा उम्र की सीमा को लेकर बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है दोस्तों सबसे पहले तो जो नोटिफिकेशन में दिया है उसका मतलब समझ लेते हैं वो क्या कहना चाह रहा है वो यह कह रहा है एक साथ 2021 को 21 वर्ष पूरी कर ली हो जितने भी छात्र है एक साथ साथ का मतलब क्या हुआ जुलाई जन्वरी फर्वरी मार्च अप्रल मैं जून जुलाई तो एक साथ 2021 तो जुलाई 2021 तक 21 वर्ष पूरा हो ठीक है जिनका नहीं पूरा है वो तो फॉर्म भरी नहीं सकते हैं सबसे बड़ी बात यह है और 28 वर्ष से अधिक की आयू नहीं हो 21 से 28 वर्ष तो आपकी आयू सीमा है 21 से 28 वर्ष यह बात कर रहे हैं जन्रल वालों के लिए ठीक है जन्रल वालों के लिए बात की जा रही है 28 वर्ष की आयू ना पूर्ण की हो अर्थार जिनका जन्म 1793 से पूर्व मतलब जो भी 1793 से पहले के जन्मे हुए हैं जन्रल काटेगरी में चाहे वो 1992 हो या फिर 1991 हो और छड़ा मेना हो ठीक है ना पहले के जो जन्म हुए हैं वो और एक साथ 2000 के बाद एक जुलाई 2000 के बाद जो भी जन्म लिये हैं वो ये फॉर्म को नहीं भर सकते हैं तो बच्चो ये बहुत बड़ा सवाल है कि क्या भरती सुरू होने से पहले ही ऑनलाइन फॉर्म होने से पहले ही कोड में पहुँच जाएगा तो ऐसा कहना कहा नहीं जा सकता है लेकिन एक उम्मीद तो लग रही है आप उन स्टुडेंट के बारे में सोचिए ये भरती 2018 से सुनने में आ रही दी कि दरोगा की भरती आनी है नो अजार साड़े नो अजार साड़े छे अजार भरती आनी है 2018 2019 2020 में भी बीस में आने की तो बहुत जादा संभावना थी कि आ जाएगी लेकिन बीस में भी नहीं और आई कब आई तो 2021 में और वो भी आने के बाद एक महीने के बाद फॉर्म को ऑनलाइन कर रहे हैं अगर उन्होंने यह जो सीमा है ना आपकी 17 1993 ठीक है ना इसको उन्होंने क्या किया होता एक जन्वरी कर दिया होता एक जन्वरी 1993 कर दिये होते तो भी बहुत बच्चे फॉर्म को भर सकते थे बच्चों सोचिए आप दिगे जो बच्चे इस कैटेगरी के अंदर आ गया हैं जो तो बहुत खुसी होगी कि ठीक है मैं फॉर्म भर सकता हूँ यहाँ पर अगर मैं बात करूँ O, B, C, S, C, H, T उनको 5 वर्स का छूट मिलता है 5 वर्स का छूट मिल रहा है उनके लिए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है वो अगर 30 साल के भी हैं जो जनरल कैटिगरी के बच्चे हैं जिन्होंने 2 साल से इसकी तयारी किया है फॉर्म आने का वेट कर रहे थे और अब उनके साथ ऐसा हो जाए कि फॉर्म यह डेट अगर रख दी जाए इसकी वज़े से जो बच्चे फॉर्म ही नहीं भर पा रहे हैं आप समझ सकते हैं उनको कितना दुख हो रहा होगा तो जहां तक मुझे उम्मीद है भरती सुरू होने से पहले ही कोर्ट में चली जाएगी और बच्चों हमें लगता है भरती बोर्ड ने ये ववस्था करके ही फॉर्म को ऑनलाइन निकाला है ये ववस्था करके ही निकाला है कि हाँ बच्चे तो कोर्ट में जाएंगे ही उम्र की सीमा को लेकर उनको भी ये साइध पता होगा कि साइध कोर्ट में भरती जाएगी सुरू होने से पहले ही और एक बार कोर्ट में चली गई तो फिर तो निर्ले आने में कितना टाइम लग जाएगा कितना महिना लग जाएगा तब तक तो साइध इलेक्षिन भी आ जाएंगे है ना और ये रही आपकी बाद तो हाँ यहाँ पर उम्र की सीमा जो उनोंने दी है बिल्कुल गलत दी है बच्चो उनको कम से कम ये एक जनवरी 1993 करना चाहिए था एक जनवरी 1993 करना चाहिए था और सबसे बड़ा दुख मुझे बहुत दुख हुआ यूटूब पे एक चैनल है चैनल का नाम तो नहीं बता सकता मैं ठीक है क्योंकि ये गलत होगा उनोंने अपना तो मतलब क्या बता हूँ बच्चे इतनी मुश्किल से पढ़ाई कर रहे हैं ठीक है और इतने मतलब मिडल क्लास फैमिली से बच्चे बिलॉंग करते हैं जो अगर वो हाई क्लास को बिलॉंग करते हैं तो ये सारे फॉर्म के पीछे पढ़ेंगे ही नहीं या तो लो लेवल के हैं या तो मिडल क्लास के हैं वो इस मिडल क्लास फैमिली को बिलॉंग करते हैं अब उन्होंने क्या किया कल नोटिफिकेशन आया और आज उन्होंने एक बैच जारी कर दिया क्या जारी किया है पंद्रह अजार रुपे का बैज जारी किया है पंद्रह अजार रुपे आप दीजिए बैज को जोईन करिए और जहां तक उम्मीद है अगर भरती कोड में नहीं जाती है तो जुलाई है ना मार्च अप्रेल अप्रेल में आपका फॉर्म फिल अप हो जाएगा पुरी है लेकिन उम्मीद तो 70% लग रहा है भरती शुरू होने से पहले कोड में जाने वाली है क्योंकि वो बच्चे सांत नहीं बैठेंगे और मेरी भी राय ये है कि उनको जाना चाहिए अपने हक की लड़ाई लड़नी चाहिए उनको एक बार कोसिस करना चाहिए लेकिन सबसे दुख की बात वही है कि बच्चो अभी मतलब उन्होंने 15,000 रुपे फीस रख दिया है कि आप जॉइन करिए और अपने सिलेक्शन को पका करिए ये करिए वो करिए अरे यार अग 15,000 2,000, 3,000 समझ में आता है आप YouTube पे पढ़ाने का मतलब क्या है YouTube से भी आप पैसा कमा रहे हो एड आते हैं उनसे भी पैसा कमा ही रहे हो YouTube से पैसा तो कमा रहे है न उसके बाद इतना ज्यादा फीस रखने का क्या मतलब है अभी जानते हैं क्या करेंगे वो पहले 15,000 रुपे फीस दे के कुछ बच्चे तो जोईन कर लेंगे जो उसके लायक हैं 15,000 देने के लायक हैं दे के जोईन कर लेंगे इस उम्मीद में कि मेरी तयारी अच्छी हो जाएगी चलो ठीक है वो बच्ची जोईन कर लेते हैं एक समय आएगा कि अब अड्मिशन कम होने लगेंगे अड्मिशन कम होने लगेंगे 15,000 फीस बच्ची नहीं दे पाएंगे फिर जानते हैं क्या आएगा फिर उनकी तरफ से आएगा एक कूपन कोड ठीक है न? एक कूपन कोड आएगा कि ये कोड आप डालिए आपको 20% डिसकाउंट मिलेगा फिर 30% डिसकाउंट मिलेगा 40% डिसकाउंट मिलेगा फिर वो फीस को कम करेंगे जब उनको लगेगा कि हाँ मैंने फीस बहुत ज्यादा रख दीए अरे यार ये सब पहले सोच लो है ना इतना फीस क्यों रखना बच्चों की साथ मतलब बच्चों की मजबूरी का फायदा क्यों उठाना है यार नहीं ये बिल्कुल गलत है मैं इसके खिलाफ हूँ ऐसा नहीं करना चाहिए आपको फीस रखना है तो ऐसा रखिए कि जो सबको लगे कि ठीक है है ना दो अजार धाई अजार दो अजार भी रख लेते हैं आपके साथ पचास अजार बच्चे जुड़ जाते हैं तो कितना पैसा हो जाएगा यार पैसे की फीछी क्यों पढ़ रहे हो ठीक है तो बच्चो बस ये उम्र की जो सीमा है इसको ले के जहां तक उम्मीद है कोट में जाएगी भरती ठीक है ना भरती कोट में जाएगी और बच्चो एबी सी क्लासिज जो है यहाँ पर मैं आपको बता दूँ मैं उत्तरप्रदेश पुलिस में कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए की पोस्ट पर जॉब कर सुका हूँ लगबग धाय से तीन साल मैंने जॉब किया हुआ है अब मैं छोड़ चुका हूँ ठीक है तो बच्चो अभी मेरा मैथ का क्लास भी चल रहा है रेलवे ग्रूप डी का इस्पेसल सेलेक्शन बैस चल रहा है UPSI के लिए आपका मैथ मैथ कंप्लीट मैं पढ़ाऊंगा और बच्चो बिल्कुल फ्री पढ़ाऊंगा मुझे नहीं चाहिए आप से पैसा मुझे बस आपका सपोर्ट चाहिए कि आप मुझे जोईन करें और यहां से पढ़ाई करें ठीक है अभी भी आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं जो भी चैप्टर हैं जितने भी चैप्टर मैंने डाल रखे हैं एक भी चैप्टर में आपको कमी लगे तो बताईएगा कि नहीं आपने अच्छा नहीं पढ़ाया है है ना आप बताईएगा मुझे यह मेरा वाट्सेप नंबर है मैं तो बच्चों से बिलकुल खुल के जुड़ा हुआ हूँ ठीक है बच्चों से बिलकुल खुल के जुड़ा हुआ हूँ कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे बताएं ठीक है ना तो मैस की तयारे मैं पूरी करवाऊंगा उसके साथ साथ मूल विधी मूल विधी आपकी जो है मूल विधी भी मैं कम्पलीट कराऊंगा मूल विधी में अच्छा ग्यान मुझे इसलिए है क्योंकि बच्चो 6 मैने की ट्रेनिंग किया है मैने पुलिस में और वहाँ पे एक से एक अच्छे जो हमारे टीचर है सब इंस्पेक्टर हमें हम लोग को पढ़ाते थे ठीक है ना तो उनके पास मूल विधी का बहुत अच्छा ग्यान होता है और हमें पता है कौन-कौन से important चीजे है मूल विधी में जो एक्जाम में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महतोबूर्थ साबीत होंगे ठीक है तो मुझे ये पता है मूल विधी में क्या आपको पढ़ना है जितना वास्ट है वो सब पढ़ना ही नहीं है जितना मैं पढ़ाँगा बस उतना पढ़ना है ठीक है बच्चो तो मेरे बैच को आप जोईन कर लिजेगा बैच कब सुरू होगा उसकी भी नोटिस में डाल दूँगा खेर मैट पढ़ने के लिए तो अभी आप जोईन कर लिजे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा ठीक है बच्चो थैंक यू सो मच बाकी फॉर्म आप भर दीजेगा जब ऑनलाइन होगा एक एक अप्रेस है उनलाइन होगा फॉर्म भर दीजे तैयारी सुरू कर दीजे ठीक है इसमें कोई डाउट नहीं है कोड में जाती है या नहीं जाती है बात की बात है हमारा काम है तैयारी सुरू करना तो हम तैयारी को सुरू करते है ठीक है थैंक यू सो मच और हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें झाल